ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती आज 24 परबरी दो हजार चौबीस बाबा के महावाग्यत मीठे बच्चे तुम अभी हंस बनने का पुरशार्थ कर रहे हो तुम्हें इन लक्ष्मी नारायन जैसा हंस अर्थात संपून निर्विकारी बनना है मीठे बच्चे तुम अभी हंस बनने का पुरशार्थ कर रहे हो तुम्हें इन लक्ष्मी नारायन जैसा हंस अर्थात संपून निर्विकारी बनना है प्रश्न इस ग्यान मार्ग में तीवर जाने की सहज विधी क्या है उत्तर इस ग्यान में तीवर जाना है तो और सब विचार छोड़ बाप की याद में लग जाओ जिससे विकर्म विनाश हो जाएं और पूरा कच्रा निकल जाएं याद की यात्रा ही उच पद का आधार है इसी से तुम कोड़ी से हीरा बन सकते हो बाप की ड्यूटी है तुम्हें कोड़ी से हीरा पतित से पावन बनाने की इसके बिगर बाप भी रह नहीं सकते ओम शान्ति बाप बैट बच्चों को समझाते हैं कि इस दुनिया में कोई हंस भी है तो बगुले भी है ये लक्ष्मी नारायन हंस है इन जैसा तुम को बनना है तुम कहेंगे हम दैवी संप्रदाय बन रहे हैं बाप कहेंगे तुम दैवी संप्रदाय बन रहे हो मैं तुमको हंस बनाता हूँ अभी पूरे बने नहीं हो बनना है हंस मोती जुगते हैं बगुला गंद खाते हैं अब हम हंस बन रहे हैं इसलिए देवताओं को फूल कहा जाता है और उनको काटा कहा जाता है हंस थे फिर नीचे उतरते बगुले बने हैं आधा कल्प हंस आधा कल्प बगुले हंस बनने में भी माया के बहुत विग्न पढ़ते हैं कुछ ना कुछ गिरावट आ जाती है मुख्य गिरावट आती है दिह अभिमान की इस संगम पर ही तुम बच्चों को चेंज होना है जब तुम हंस बन जाते हो तो फिर हंस ही हंस हो हंस अर्थात देवी देवता होते हैं नई दुनिया में पुरानी दुनिया में एक भी हंस हो ना सके भल सन्यासी है परंतु वहद के सन्यासी है तुम हो बेहद के सन्यासी बाबा ने बेहद का सन्यास दिखाया है इन देवताओं जैसा सर्वगुन संपन और कोई धर्म वाला बनता ही नहीं है अब बाब भी आये हैं आदी सनातन देवी देवता धर्म की स्थापना करने तुम ही नई दुनिया में पहले पहले सुख में आते हो और कोई नई दुनिया में थोड़े ही आते हैं अब इन देवताओं का धर्म ही प्राय लोप है ये बातें भी तुम अभी ही सुन रहे हो और समझते हो और कोई समझ न सके वैं सब हैं मनुष्यमत विकार से तो सब पैदा हुए है न? सत्योग में विकार की कोई बात ही नहीं देवताय पवित्र थे वहाँ योगबल से ही सब कुछ होता है यहाँ पतित मनुष्यों को क्या पता वहाँ बच्चे कैसे पैदा होते हैं? उसका नाम ही है वाइसलेस वर्ड विकार की बात ही नहीं कहेंगे जानवर आधी कैसे पैदा होते हैं बोलो वहां है ही योगबल विकार की बात ही नहीं सौ परसेंट वाइसलेस है हम तो शुब बोलते हैं तुम अशुब क्यों बोलते हो इसका नाम ही है वेश्यालाय और उसका नाम ही है शिवालाय उस शिवालाई की स्थापना शिवबाबा कर रहे है शिवबाबा उचे से उचा टावर है न शिवालाई भी ऐसे लंबे बनाते है शिवबाबा तुमको सुक्का टावर बनाते है सुक्के टावर में ले जाते हैं इसलिए बाबा में बहुत लव रहता है भक्ती मार्ग में भी शिवाबा के साथ लव रहता है शिवाबा के मंदिर में बहुत प्यार से जाते हैं परन्तु कुछ भी समझते नहीं है अब तुम बच्चे सर्वगुण संपन बन रहे हो अभी संपून बने नहीं हो तुम्हारा इम्तहान तब होगा जब तुम्हारी राजधानी पूरी स्थापन हो जाएगी फिर और सब खत्न हो जाएंगे फिर नमबर वार थोड़े थोड़े आते जाएंगे तुम्हारी तो पहले ही राजाई शुरू होती है और धर्मों में पहले राजाई नहीं शुरू होती है तुम्हारी तो है ही kingdom इन बातों को तुम बच्चे ही जानते हो बनारस में बच्चे सर्विस पर गए उनको समझाने का नशा है परन्तु वो लोग इतना समझ न सके गायन भी है कोटों में कोई हंस कोई विरला बनते हैं नहीं बनते तो फिर बहुत सजाय खाते हैं हाइस्ट और लोएस्ट नंबर तो होते हैं न अभी कोई भी अपने को हंस कह न सके पुरशार्थ कर रहे हैं जब ग्यान पूरा हो जाएगा तब लडाई भी लगेगी ग्यान तो पूरा लेना है न पर लडाई ही final होगी अभी तो कोई सो परसेंट बने नहीं है अभी तो घर घर में पैगाम पहुचाना है बडा भारी रिवॉल्यूशन हो जाएगा जिन्हों के बड़े बड़े अड़े बने हुए हैं सब हिलने लगेंगे भक्ती का तख्त हिलने लगेगा अभी भक्तों का राज है न उस पर तुम विजय पाते हो अभी है प्रजा का प्रजा पर राज फिर बदली होगा इन लक्षमी नारायन का राज हो जाएगा तुम साक्षातकार करते रहेंगे शुरू में तुमको बहुत साक्षातकार कराए हुए हैं कैसे राजधानी चलती है परन्तु साक्षातकार करने वाले आज है नहीं ये भी ड्रामा में जिनका जो पार्ट है वह चलता ही रहता है इसमें हम किसी के महमा थोड़े ही करेंगे बाब भी कहते हैं तुम मेरी क्या महमा करेंगे मेरी तो ड्यूटी है पतित से पावन बनाने की टीचर की ड्यूटी है पढ़ाने की अपनी ड्यूटी बजाने वाले की महमा क्या करेंगे बाबा कहते हैं मैं भी ड्रामा के वश हूँ इसमें ताकत फिर काहे की ये तो मेरी ड्यूटी है कल्प कल्प संगम पर आकर पतित से पावन बनाने का रास्ता बताता हूँ मैं पावन बनाने विगर रह नहीं सकता हूँ मेरा पार्ट एक्चूरेट है एक सेकेंड भी देरी से वा आगे नहीं आ सकता बिलकुल एक्क्यूरेट टाइम पर सर्विस का पार्ड बजाता हूँ सेकंड बाई सेकंड जो पास होता ड्रामा मेरे से कराता है मैं परवश हूँ इसमें महमा की बात नहीं मैं कल्प कल्प आता हूँ मुझे बुलाते ही हैं पतित से पावन बनाने वाले आओ कितने पतित बन पड़े हैं एक-एक अवगुड छुडाने में कितनी महनत लगती है बहुत समय पवित्र रहकर भी फिर चलते-चलते माया का थपड लगने से काला मुझ कर लेते हैं यह है ही तमुप्रधान दुनिया माया दुश्मन बहुत सामना करती है सन्यासी भी जन्म तो विकार से ही लेते हैं कोई भी जोती-जोत में समाते नहीं वापिस जा नहीं सकते आत्मा तो अविनाशी है और उसका पाट भी अविनाशी है फिर जोती-जोत में समा कैसे सकती जितने धेर मनुष्य है उतनी धेर बाते वह सब है मनुष्य मत इश्वर ये मत है ही एक देवता मत तो यहां होती नहीं देवता होते हैं सत्योग में तो यह बड़ी समझने की बाते हैं मनुष्य तो कुछ भी नहीं जानते तब तो इश्वर को पुकारते हैं कि रहम करो बाप केते हैं मैं तुमको ऐसा लायक बनाता हूँ जो तुम पूजने लायक बनते हो अभी थोड़े ही पूजने लायक हो, बन रहे हो तुम जानते हो हम ये बनेंगे फिर भक्ती मार्ग में हमारी ही महिमा होगी हमारे ही मंदिर बनेंगे तुमको मालुम है कि चंडी का देवी का भी मेला लगता है चंडी जो बाप की स्रीमत पर नहीं चलती फिर भी विश्व को पवित्र बनाने में कुछ ना कुछ मदद तो करती है न सेना है न सजाए आदी खाकर फिर भी विश्व का मालिक तो बनते है न यहां कोई भील होगा वे भी कहेगा हम भारत के मालिक है आज कल देखो एक तरफ तो गाते हैं भारत हमारा सबसे उचा देश है और दूसरे तरफ फिर गाते हैं कि भारत की क्या हालत हो गई है रक्त-खून की नदियां बहती रहती हैं एक रिकॉर्ड में महमातू, एक रिकॉर्ड में निंदा, कुछ समझते नहीं है, तुमको तो यथार्त रीती अब बाप समझाते हैं, मनुस्यों को थोड़े ही पता है कि इन्हों को भगवान पढ़ाते हैं, कहेंगे वाह, इन्होंने भगवान को टीचर बना रखा है, अरे, भगवान वाच है ना, कि मैं तुमको राजाओं का राजा बनाता हूँ, सिर्फ गीता में मनुष्य का नाम डाल, गीता को खर्णन कर दिया है, सिर्फ ग्रश्न भगवान वाच ये तो मनुष्य मत हो गई ना, सिर्फ ग्रश्न कैसे यहां आएगा, वे तो सत्यूक का प्रिंस था, उनको क्या पड़ी है जो इस पते दुनिया में आए, बाप को तो तुम बच्चे ही जानते हो, परंतु तुमारे में भी विरला कोई य से पूछना है कि हम ऐसे बने हैं, भल चाहते भी हैं, हम किचडे से जल्दी बाहर निकलें, परंतु जल्दी हो न सके, ताइम लगता है, तुमको बहुत मेहनत करनी पड़ती है, समझाने वालों में भी नंबर वार है, युक्ती युक्त समझानी पिछाडी की होगी, तब तुम्हारे बाण चलेंगे, तुम जानते हो, हमारी पड़ाई अब चल रही है, पड़ाने वाला तो एक ही है, सब उनसे पड़ने वाले हैं, आगे चल, तुम लड़ाई ऐसी देखेंगे, जो बात मत पूछो, लड़ाई में तो बहुत मरेंगे, फिर इतनी सब आतमाएं क कहां जाएंगी, क्या इकटी ही जाकर जन्म लेंगी, जाड बड़ा होता है, बहुत टाल टालियां पत्ते हो जाते हैं, रोज कितने जन्मते हैं, मरते भी कितने हैं, वापिस तो कोई जा नहीं सकते, मनुष्यों की व्रद्धी होती जाती है, इन रेजगारी बातों में जा आने से पहले बाप को तो याद करें, जिससे विकर्म विनाशों और किचला निकल जाए, फिर है दूसरी बात, तुम इसका कोई विचार न करो, पहले अपना पुरुशार्त करो, जो ऐसा बन सको, मुख्य है याद की यात्रा और सब को पैगाम देना है, पैगंबर एक ही ह धर्मिस्थापक को भी पैगंबर वा प्रिसेप्टर्स नहीं कह सकते, सद्गती दाता एक ही सद्गुरु है, बाकी तो भक्ती मार्ग में मनुष्ट कुछ न कुछ सुधरते हैं, कोई न कोई दान भी करते हैं, तीर्थों पर जाते हैं, तो कुछ न कुछ दान दे आते हैं तो ये तो तुम जानते हो इस अंतिम जन में बाप हमको हीरे जैसा बनाते हैं इसको ही अमूल्य जीवन कहा जाता है परन्तु इतना पुर्शार्थ करना पड़े तुम कहेंगे हमारा कोई दोस नहीं है अरे मैं आया हूँ गुल-गुल फूल बनाने तो तुम क्यों नहीं बनते हो मेरी तो ड्यूटी है पावन बनाने की तो तुम क्यों नहीं पुर्शार्थ करते हो पुर्शार्थ कराने वाला बाप तो मिला है इन लक्षमी नारायन को ऐसा किस ने बनाया दुनिया थोड़े ही जानती है बाप आते ही है संगम पर अभी तुम्हारी बातों को कोई समझते नहीं है आगे चलकर जब तुमारे पास बहुत आएंगे तो उन्हों की ग्रहकी तूट पड़ेगी बाप कहते हैं इन वेद शास्त्रों का सार है मैं इन वेद शास्त्रों का सार मैं सुनाता हूं धेर के धेर गुरु हैं सब भक्ती मार के सत्यूग में सब पावन थे फिर पतित बने अब बाप फिर आकर तुम्हें बेहद का सन्यास कराते हैं क्योंकि ये पुरानी दुनिया खत्म होने वाली है इसलिए बाप कहते हैं कब्रिस्तान से बुद्धी निकाल मुझ बाप को याद करो तो विकर्म विनाश होंगे अब कयामत का समय है सब का हिसाब किताब चुक्तू होने वाला है सारी दुनिया की जो आत्माएं हैं उनमें सारा पार्ट भरा हुआ है आत्मा शरीर धारन कर पार्ट बजाती है तो आत्मा भी अविनाशी है पार्ट भी अविनाशी है इसमें कोई फर्क पड़ नहीं सकता हू बहू रिपीट होता ही रहता है ये बहुत बड़ा बेहद का ड्रामा है नंबर वार तो होते ही है कोई रोहानी सर्विस करने वाले कोई इस्थूल सर्विस करने वाले कोई कहते हैं बाबा हम आपका ड्राइवर बने तो वहाँ भी विमान का मालिक बन जाएंगे आज के बड़े लोग समझते हैं अभी तो हमारे लिए स्वर्ग है बड़े-बड़े महल है, विमान है बाप कहते हैं ये सब हैं आर्टिफिशियल इनको माया का पाम्प कहा जाता है क्या-क्या सीखते रहते हैं जहाज आदी बनाते हैं, अब ये जहाज आदी वहाँ काम में थोड़े ही आएंगे बॉम्स बनाते हैं, ये थोड़े ही वहाँ काम में आएंगे सुख वाली चीजें तो काम में आएंगे विनाश होने में साइंस मदद करती है फिर वो ही साइन्स तुमको नई दुनिया बनाने में भी मदद देगी ये ड्रामा बड़ा वंडर्फुल बना हुआ है अच्छा मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रोहानी बाप की रोहानी बच्चों को नमस दे धारना के लिए मुख्यसार पहला इस कयामत के समय पुरानी दुनिया से बेहद का सन्यास करना है इस कब्रिस्तान से बुद्धी निकाल देनी है याद में रहकर सब पुराने हिसाब किताब चुक्तू करने है दूसरा मुख से चदैव ज्ञान रत्र निकालने हैं पत्थर नहीं पूरा पूरा हंस बनना है काटों को फूल बनाने की सेवा करनी है वर्दान सेवा के साथ साथ बेहद के वैराग्य व्रत्ती की साधना को इमर्ज करने वाले सफलता मूरत भव सेवा के साथ साथ बेहद के वैराग्य व्रत्ती की स्थापना को इमर्ज करने वाले सफलता मूरत भव सेवा से खुशी वा शक्ती मिलती है लेकिन सेवा में ही वैराग्य व्रत्ती भी खत्म हो जाती है इसलिए अपने अंदर वैराग्य व्रत्ती को जगाओ जैसे सेवा के प्लैन को प्रैक्टिकल में इमर्ज करते हो तब सफलता मिलती है ऐसे अभी बेहद के वैराग्य व्रत्ती को इमर्ज करो चाहे कितने भी साधन प्राप्त हो लेकिन बेहद के वैराग्य व्रत्ती की साधना मर्ज नहीं हो साधन और साधना का बैलेंस हो तब सफलता मूरत बनेंगे सिलोगन असंभव को संभव बनाना ही परमात्म प्यार की निशानी है अच्छा ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती